Pather Panchali, भाग पाँच। पिछले भाग में आपने सुना, इंदिरा के मरने के चार पाँच साल बाद हरिहर के जीवन में बदलाव आ चुका था। Apu छह सात साल का हो चुका था और उसके सवाल कभी खत्म नहीं होते थे। उस उम्र में जो कुछ कहानियों में सुनाई देता है और पुस्तकों में दिखाई देता है, वह सब वास्तविक जीवन में दिखने पर हैरानी ही लगती है। पिता के साथ जंगल, नील की कोठी, झील सब कुछ देखता फिरता था और सवालों की झड़ी लगी रहती। दुर्गा दस ग्यारह साल की हो चुकी थी और गांव भर में घूम घूम कर कभी अमिया तो कभी कुछ और ढूंढ ढूंढ कर लाती रहती और Apu के साथ बांटती। हरिहर गांव के आनंदा राय के यहाँ गुमाश्ता लगा हुआ था। जीवन मुश्किल से उधार ले ले कर कट रहा था। इसी बीच दशधरा गांव से किसी ने हरिहर से दीक्षा देने और उस गांव में बसने का प्रस्ताव रखा तो सरजया और हरिहर ने उस पर विचार करना शुरू किया। ना करने का सवाल ही नहीं था, पर फिर भी उतावली दिखाना नहीं चाहते थे। अब आगे। Katha Kahaani Kavya में आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीषा। Apu के घर से कुछ दूर एक बहुत बड़ा पीपल का पेड़ था। उसके बरामदे तथा आंगन से केवल उसकी फुनगियां दिखाई पड़ती थी। Apu बीच-बीच में उस तरफ देखता था। जितनी बार वह उसकी तरफ देखता था, उतनी बार उसके मन पर किसी दूर, बहुत दूर देश का धुंधला चित्र खिंच जाता था। पता नहीं वह कौन सा देश है। माँ से वह उन देशों के राजकुमारों की बात सुना करता था। बहुत दूर की बातों से उसके बचकाना मन में विस्मय और आनंद की भावना लहराने लगती थी। नीला आकाश बहुत दूर है, उस पर विचरने वाली गुड्डियां भी बहुत दूर हैं, कोठी वाला मैदान बहुत दूर है। वह किसी को न तो समझा सकता था, न कह सकता था, पर इन बातों से जैसे उसका मन कहीं दूर देश में चला जाता था। पर अजीब बात यह है कि जब इस तरह दूर की चीजें उसे पुकारती थीं और न जाने कहाँ लेकर उड़न छू हो जाती थीं, तभी उसका मन अपनी माँ के लिए व्याकुल हो उठता था। एक बार नहीं, कितनी ही बार ऐसा हो चुका है।
एक चील आसमान में उड़ रही है। वह ज्यों-ज्यों उड़ती जाती है, त्यों-त्यों छोटी और छोटी होती जाती है और अंत में नीलू वाले ताड़ के ऊँचे माथे को पीछे डालकर आकाश में लुप्त हो जाती है। जब इस प्रकार चील उसकी दृष्टि के बाहर हो जाती थी तो वह एक छलांग में रसोई घर के बरामदे से काम काज में लगी हुई माँ से लिपट जाता था। माँ कहती थी, अरे अरे, यह क्या? छोड़ छोड़, देखता नहीं है, हाथ झूठे हो रहे हैं। छोड़ दो राजा बेटा, मेरे मुन्ने, देखो मैं तुम्हारे लिए झींगा मछली तल रही हूँ। तुम्हें झींगा बहुत पसंद है ना? शरारत मत करो, छोड़ो। खाने के बाद दोपहर के समय माँ कभी-कभी खिड़की के किनारे आंचल बिछा कर लेटती थी और फटे हुए काशीदास के महाभारत को सुर के साथ पढ़ती थी। मकान के पास के नारियल पर शंख चील बैठकर बोलती थी। Apu पास ही बैठकर क ख लिखता और मन लगाकर माँ का महाभारत पाठ सुना करता था। माँ दुर्गा से कहती थी, एक पान तो लगा दे। उधर Apu कहता था, माँ उस कंडा बीनने वाले की कहानी जरा सुनाओ तो। माँ कहती थी, कंडा बीनने वाले की कौन सी कहानी? अच्छा वह हरिहोड़ की कहानी, वह महाभारत में थोड़ी है, वह अन्नदा मंगल में है। बात को वह पान मुँह में डालकर सुर के साथ पढ़ती थी। राजा बले सुन सुन मुनिर नंदन, कहिब अपूर्व कथा न जाए वर्णन। सोमदत्त नामे राजा सिंधु देशे घर, देव द्विजे हिंसा सदा अति। Apu फौरन ही माँ के मुँह के पास हाथ फैला कर कहता है, माँ मुझे जरा पान। तब माँ चबाए हुए पान का हिस्सा फैले हुए हाथ पर देकर बोलती थी, यह बहुत कड़वा है, ये कत्थे की खराबी है। हर हाट के दिन मना करती हूँ कि वह कत्था न खरीदा करो, पर जंगले के बाहर पांच के जंगल के दोपहर की धूप से मंडित सेहुड़ आदि की झाड़ियों की ओर ताक कर महाभारत, विशेषकर कुरुक्षेत्र के युद्ध की बात सुनने में Apu तल्लीन हो जाता है। महाभारत के सारे चरित्रों में उसे कर्ण का चरित्र सबसे अधिक पसंद आता है। इस कारण कर्ण पर उसके मन में न जाने कैसी ममता उत्पन्न हो गई है। रथ के पहिए मिट्टी में धंस गए हैं। कर्ण पहियों को जमीन से निकालने में लगे हुए हैं। निशस्त्र, असहाय, विपत्ति में पड़े कर्ण का अनुरोध न सुनकर अर्जुन ने तीर चलाया और उसे मार डाला।
माँ के मुँह से ये कथा सुनकर Apu का शिशु हृदय रो उठता था। आँखों में आँसू भर आते थे और उसके नरम गुलगुले गालों पर से होकर बह जाते थे। साथ ही साथ मनुष्य के हृदय में आँसू आने में जो आनंद आता है, उसकी अनुभूति से उसके मनोराज्य में एक अजीब संजीदगी आ जाती थी। जीवन के मार्ग की जो दिशा आंसुओं, दीनता, मृत्यु, आशाभंग और वेदना में करुण है, उसे पुरानी पुस्तक के फटे पन्नों की गंध, माँ की आवाज़ की मिठास, तपती हुई दोपहरी के माया भरे इंगित आदि के साथ मिलकर उस मार्ग की दिशा का पता लगता था। जब दिन ढलता था और माँ कामकाज से उठकर चली जाती थी, वह बाहर आकर आँगन में खड़े होकर दूर के उस पीपल की ओर टकटकी बांधकर देखता रहता था। कभी चैत बैसाख की कड़ी धूप के कारण पेड़ का ऊपरी हिस्सा कुछ धुंधला मालूम होता था। कभी सूर्यास्त के समय की सिंदूरी धूप अलसाकर पेड़ के सिर से लिपटी रहती थी। शाम के समय सिंदूरी धूप से मढ़े हुए पेड़ को देखकर ही शायद उसके मन में न जाने कैसी टीस उठती थी। ऐसा मालूम होता है जैसे कर्ण उस पीपल के उस पार आसमान के नीचे दूर, बहुत दूर मिट्टी में फंसे हुए पहियों को अब भी दोनों हाथों से खींचकर उठा रहे हैं। वे नित्य उठाते हैं। नित्य वे महावीर जो हैं, पर वे साथ ही हमेशा कृपा के पात्र हैं। वे राज्य पाने वाले, मान पाने वाले, रथ के ऊपर से बाण छोड़कर विपत्ति में फंसे हुए शत्रु का नाश करने वाले विजयी वीर अर्जुन नहीं हैं। वे विजयी कर्ण हैं जो मनुष्य के आंसुओं में हमेशा विराजते हैं, जो मनुष्य की वेदना की अनुभूति के सहचर हैं। यही है कर्ण। कभी कभी महाभारत की लड़ाइयों की गाथा सुनते सुनते उसे ऐसा मालूम होता है जैसे उसमें लड़ाई के उपादान की कुछ कमी है। इसकी कमी पूरा करना तथा दिल खोल कर लड़ाई का मजा उठाने के लिए उसने एक उपाय ढूंढ निकाला है। वह एक खपच्ची या किसी हल्की सी डाल को अस्त्र के रूप में लेकर मकान के पिछवाड़े बाँस के जंगल में या बाहर के आँगन में टहलता रहता है और मन ही मन कहता है। उसके बाद द्रोण ने एक साथ दस बाण छोड़े पर अर्जुन ने उसके जवाब में एकदम दो सौ बाण छोड़ दिए। फिर तो भयंकर घमासान युद्ध मच गया। बाणों के मारे चारों दिशाओं में अंधेरा छा गया। यहाँ पर वह मन ही मन उतने बाणों की कल्पना करता है जितनों में उसका मन भर जाता है। यद्यपि उसकी कल्पना की उड़ान भी माँ से सुने हुए काशीदासी महाभारत की लड़ाइयों के तरीकों से आगे नहीं निकल पाती।
इसके बाद अर्जुन ने क्या किया कि वे ढाल और तलवार लेकर रथ में कूद पड़े। फिर कटा जुज्ज हो गया। दुर्योधन आए, भीम आए और बाणों बाणों से आकाश में अंधकार हो गया। कुछ सुझाई नहीं पड़ता था। महाभारत के महारथी गण केवल अठारह दिन लड़ाई करके नाम कर गए हैं, पर यदि वे रक्त मांस की देह में जीते रहते तो वे समझ पाते कि यश प्राप्ति का मार्ग धीरे धीरे किस प्रकार दुर्गम हो चुका है। पालक की आशा मिटाने के लिए क्या वे महीने के बाद महीने समान रूप से अस्त्र चला पाते? गर्मियों का दिन था, बैसाख की अधबीच हो गया था। नीलमणि राय के घर के पास जंगल के किनारे उस दिन दोपहर में गुरु द्रोण बड़ी मुसीबत में फंस गए थे। एकदम से कपिध्वज रथ उनकी नाक पर आ गया था। गांडीव से ब्रह्मास्त्र छूटने ही वाला था। कौरव सेना में हाहाकार मच गया था। इतने में सेहुड़ के जंगल के उधर से किसी ने कौतुक भरी आवाज़ में पूछा, क्या है Apu? Apu चौंक पड़ा और उसने जो तीर चलाने के लिए धनुष को कान तक खींच रखा था, उसे छोड़ते हुए देखा कि उसकी दीदी जंगल में खड़ी होकर उसकी तरफ़ खिलखिलाकर हंस रही है। Apu से आँखें चार होते ही वह बोली, अरे पगले, क्या बड़बड़ा रहा है और हाथ पैर क्यों चला रहा है? वह दौड़कर भाई के पास आई और उसने स्नेह के साथ भाई के नरम गालों को चूमते हुए कहा, पगले, न जाने कहाँ का पागल है, अपने आप क्या बक रहा था? Apu शर्मा कर बार बार कहने लगा, नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं कह रहा था, जाने भी दे। अंत में दुर्गा हँसी रोक कर बोली, आ, मेरे साथ आ। बाद को वह Apu का हाथ पकड़कर घसीटती हुई जंगल में ले चली। कुछ दूर जाकर उसने खुशी खुशी उंगली उठाकर कहा, देख कितने जंगली शरीफे पके हैं, पर अब इन्हें तोड़ा कैसे जाए? Apu बोला, अरे बाप रे, ये तो ढेर के ढेर हैं, इन्हें खपच्ची से तोड़ा नहीं जा सकता। दुर्गा बोली, तू एक काम कर, भागकर घर से लग्गी ले आ, बस काम बन जाएगा। दीदी तुम यहीं रहो, मैं लाता हूँ। जब Apu लगी ले आया तो दोनों मिलकर जुटने पर भी चार पाँच फल से अधिक तोड़ नहीं पाए। पेड़ बहुत ऊँचा था, इसीलिए लग्गी से भी सबसे ऊँची डाल का फल कब्जे में नहीं आया। बात को उसने कहा, चल आज इन्हीं को ले चलें, नहाने के समय माँ को साथ में लाएँगे, उनका हाथ जरूर पहुंचेगा। ला फल मुझे दे दे, तू लग्गी ले ले। Apu तू नथ पहनेगा?
एक नीची झाड़ी के ऊपर एक लता में सफ़ेद कलियाँ लगी हुई थी। दुर्गा ने फलों को ज़मीन पर रख दिया और कलियाँ तोड़ने लगी। बोली, इधर आ, तुझे नथ पहना दूँ। उसकी दीदी इस सफ़ेद फूल का नथ पहनना पसंद करती है। वह जंगलों को खोजकर उनसे इन फूलों को लाकर अक्सर नथ पहनती है और इसके पहले Apu को कई दफे पहना चुकी है। Apu को नथ पहनना कतई पसंद नहीं है। इच्छा हुई कि कहे मुझे नथ की ज़रूरत नहीं है, पर दीदी के डर के मारे उसने कुछ नहीं कहा। वह दीदी को गुस्सा नहीं दिलाना चाहता था, क्योंकि दीदी ही जंगलों का चक्कर लगाकर बेर, जामुन, शरीफा, आमड़ा तथा ऐसी चीज़ें ले आती है जिनका खाना उसके लिए बिल्कुल निषिद्ध है। इसीलिए नथ वाली बात बिल्कुल न भाने पर भी वह मुँह खोलकर कुछ कह नहीं पाया। दुर्गा ने एक कली तोड़ी तो उसमें से जो पानी की तरह लस निकली, उसकी सहायता से उसने Apu की नाक पर कली चिपका दी। फिर उसने खुद भी एक लगा ली। इसके बाद भाई की ठुड्डी पर हाथ लगाकर उसे अपनी तरफ़ घुमाकर बोली, देखूँ कैसा लग रहा है? वाह, बहुत सुंदर लग रहा है। चल माँ को दिखाएँ। Apu ने शर्मा कर कहा, नहीं दीदी। चल चल, कहीं उचाड़ न डालना, अच्छा लग रहा है। घर आकर दुर्गा ने जंगली शरीफों को रसोई घर के फर्श पर रख दिया। सरजया रसोई कर रही थी। देखकर खुश होती हुई बोली, ये कहाँ मिल गए? दुर्गा बोली, उस लीचू के जंगल में बहुत हैं। कल तुम भी चलोगी? एकदम पके हैं, सिंदूर की तरह सुर्ख हो रहे हैं। अब तक Apu आड़ में था। उसने आड़ छोड़कर कहा, माँ देखो। Apu नत पहनकर दीदी के पीछे खड़ा था। सरजया ने हंसकर कहा, अरे ये कौन है? ये तो मेरी पहचान में ही नहीं आता। Apu ने शर्म के मारे जल्दी से नाक से कली उचाड़ डाली। बोला, ये दीदी ने पहना दिया है। दुर्गा एकाएक बोल उठी, चल Apu, कहीं डुगडुगी बज रही है, चल, जरूर बंदर आया है, देर मत कर। आगे आगे दुर्गा और पीछे पीछे Apu दौड़ते हुए घर से निकल पड़े। सामने की सड़क पर बंदर नाच नहीं, चीनी वास हलवाई मिठाइयों की फेरी लगाने आया था। उस मोहल्ले में उसकी दुकान है। इसके अलावा वह गुड़ और धान का आड़ती था। पूंजी कम होने के कारण वह किसी तरह पनप नहीं पाया। थोड़े ही दिनों में लेने के देने पड़ गए। तब से वह सिर पर टोकरी रखकर आलू, परवल और कभी-कभी पान की फेरी करने लगा। जब उससे भी काम नहीं बना तो वह कंधे पर माल रखकर अपनी जाति का काम करने लगा। बाद को एक दिन यह भी देखा गया कि वह सिर पर पत्थर वाला चूना रखकर बेच रहा है। लोग कहते हैं कि एक मछली के अलावा वह सब चीजों की फेरी कर चुका है। कल दशहरा है।
लोग आज ही से मीठी खील और संदेश खरीद कर रखेंगे। चीनीवास हरिहर राय के दरवाजे से गुजरने पर भी मकान के अंदर नहीं गया, क्योंकि वह जानता था इस घर के लोग कभी कुछ मोल नहीं लेते। फिर भी दुर्गा और Apu को दरवाजे पर देखकर उसने पूछा, कुछ चाहिए क्या? Apu ने दीदी के चेहरे की ओर ताका। दुर्गा ने चीनीवास की ओर सिर हिलाकर कहा, नहीं। चीनीवास भुवन मुखर्जी के घर पर पहुंचा और वहां उसने मिठाइयों का थाल उतारा ही था कि घर के लड़कों ने उसे हो हल्ला करते घेर लिया। भुवन मुखर्जी खाता पीता खुशहाल आदमी है। घर में पांच छह खलिहान हैं। इस गांव में जमींदारों तथा बड़े लोगों में आनंद राय के बाद ही उसकी गिनती है। उसकी स्त्री बहुत दिन हुए मर चुकी है। इस समय संझले भाई की विधवा स्त्री इस घर की मालकिन है। संझली बहू की उम्र चालीस से ऊपर होगी। बहुत कर्कशा करके मशहूर है। संझली बहू ने एक मंजे हुए पीतल के थाल में मीठी खील, संदेश, बताशा आदि दशहरे की पूजा के लिए ले लिए। भुवन मुखर्जी के बाल बच्चे तथा उसका अपना लड़का सुनील भी वहीं पर खड़ा था। उन लोगों के लिए भी चीजें ली गईं। बाद को संजली बहू ने देखा कि चीनीवास के पीछे पीछे दुर्गा और Apu भी सहन में आ गए हैं, इसीलिए उसने अपने लड़के सुनील का कंधा छूकर उसे जरा ढकेलते हुए कहा, जा ना भीतर, मकान में जाकर खा। यहाँ ठाकुर जी के लिए चीज रखी है, कहीं उसमें झूठन ना गिर जाए। जा जा। चीनीवास सिर पर टोकरी उठाकर दूसरे घर चला। दुर्गा बोली, आजा Apu, चल देखें टूनू का घर। इन लोगों के सदर दरवाजे के पार होते ही संझली बहू ने मुंह बनाकर कहा, देखा नहीं जाता, यह लड़की इतनी चटोरी है कि कुछ कहते नहीं बनता। अपने घर में चीज खरीद कर खाए सो नहीं, दर दर मारी मारी फिरती है। आखिर जैसी माँ है औलाद भी तो वैसी ही होगी। इन लोगों के घर से बाहर निकलकर दुर्गा ने भाई को आश्वासन देते हुए कहा, चीनीवास की चीजें दो कौड़ी की हैं। रथ यात्रा के दिनों में पिताजी से चार पैसे लूंगी, तू और मैं दोनों। फिर हम लोग मीठी खील खरीद कर खाएंगे। थोड़ी देर बाद Apu ने गहरे विचार के बाद कहा, दीदी, रथ यात्रा के अब कितने दिन हैं? कई महीने बीत गए हैं। सरजया भुवन मुखर्जी के घर से कुएं से पानी भर लाई। पीछे पीछे Apu माँ का आंचल पकड़कर उस घर से आया। सरजया घड़ा उतार कर बोली, तू इस तरह क्यों पीछे लगा है? घर का काम काज खत्म कर लूंगी तभी न पनघट में जाऊंगी। काम करने नहीं देगा क्या? Apu बोला, काम तुम उस चून कर लेना, तुम घाट में चलो। बात को माँ की सहानुभूति आकर्षित करने की आशा से उसने बहुत ही करुण स्वर में कहा, अच्छा, मुझे क्या भूख नहीं लगती? आज चार दिन से खाने को नहीं मिला।
नहीं मिला तो मैं क्या करूँ? धूप में फिर फिर कर बुखार बुला लेगा। बात कहूँ तो कोई सुनता नहीं। सारे काम पूरे करूँगी तभी न घाट में जा पाऊँगी। मैं बैठी तो नहीं हूँ। बेटा, इस तरह बदमाशी नहीं करते। तुम लोगों के कहने पर मैं नहीं चल सकती। Apu ने माँ का आंचल और भी कसकर पकड़ लिया। बोला, मैं तुम्हें काम काज करने ही नहीं दूँगा। काम तो रोज करती रहती हो। एक दिन ना किया तो ना सही। अभी घाट में चलो, मैं नहीं नहीं सुनूँगा। करो तो काम, कैसे करती हो? सरजया लड़की की तरफ़ देखकर हंसती हुई बोली, <laughs> इस तरह जिद नहीं करते बेटा, अभी काम खत्म होता है, थोड़ा धीरज धरो। नहाने जाऊँगी और फ़ौरन ही आकर भात चढ़ा दूँगी। आंचल छोड़ दे, परवल की पत्तियों के कितने पकौड़े खाएगा। एक घंटा बाद Apu बड़े उत्साह के साथ खाने बैठा। गिलास उठाकर उसने गट गट करके आधा पी डाला और फिर दो चार कौर खाकर कुछ भात पत्तल के इधर उधर बिखेर कर बाकी पानी खत्म कर हाथ उठाकर बैठ गया। तू खा कहाँ रहा है? अब तक तो भात भात और परवल की पत्तियों के पकौड़ों की रट लगा रहा था, पर अब तो सब कुछ पड़ा है, फिर खाया क्या तूने? सरजया एक कटोरी दूध भात सान कर लड़के को खिलाने बैठी, बोली, मुँह तो खोल, क्या तकदीर पाई है? न मिठाई है न पकवान, बस भात खाए जा। पर लड़के की हालत यह है कि रोज भात खाते वक्त मुँह बनाता है, खाएगा नहीं तो जिएगा कैसे? ये सब जीने के लक्षण नहीं हैं। तुम लोग बस मुझे जलाने के लिए आए हो। वैसे मुँह मत घुमा। नहीं बेटा, मुँह खोल दो। बस दो चार कौर ही तो हैं। उस जून टूनू के घर में मनसा देवी का विसर्जन होगा। अच्छा, तुझे नहीं मालूम? जल्दी जल्दी खाकर चल, हम सभी। दुर्गा घर आई। कहीं से चक्कर लगा कर आई थी। पैर धूल से भरे थे और माथे के सामने बालों का एक गुच्छा लगभग चार पाँच अंगुल ऊँचा हो रहा था। वह अक्सर अपनी इच्छा के अनुसार फिरती रहती है। मोहल्ले के हम उम्र बच्चों के साथ उसका खास मेल जोल या खेल का संपर्क नहीं है। कहाँ किस झाड़ी में बेंची फल पका, किसके बाग में कौन से पेड़ के कच्चे आमों में जाली पड़ने लगी है, किस बाँस की झाड़ी के नीचे कौन सा बेर मीठा है, यह सब उसके नख दर्पण में है। वह राह चलते वक्त हर समय रास्ते के दोनों तरफ़ सतर्क दृष्टि डालती हुई चलती है कि कहीं कोई कांच पोका तो नहीं बैठा है। यदि कहीं भटकटैया का पक्का फल देखने में आता है तो उसे खेल का बैंगन बनाने के लिए तोड़ लेती थी। कई बार रास्ते में रुककर तरह तरह के खपड़ों को फेंक कर देखती थी कि किसमें गंगा जमुना खेल का निशाना अच्छा बैठता है।
जो खपड़ा परीक्षा में अच्छा साबित होता था, उसे वह बड़े प्रेम से अपने आंचल में गठिया लेती थी। वह हर समय कुड़िया के बक्स और खेल की सामग्रियों के विषय में बहुत व्यस्त रहती थी। उसने घर के अंदर पैर रखकर अपराधी दृष्टि से माँ की ओर देखा। सरजया बोली, आ गई? आ, भात तैयार है। खाकर मेरे पुरखों को तार, फिर कहीं जाना हो तो चली जाना। बैसाख के दिन है, सब घर में लड़कियाँ इन दिनों संध्या का व्रत और शिव पूजा कर रही हैं। और इतनी बड़ी धीधड़ी है, दिन रात डांव डांव घूमती है। मुँह अंधेरे को निकली है और अब दोपहर को आई है। जरा बालों की दशा तो देखो, न तेल डालना, न कंघी करना। कौन कहेगा कि ब्राह्मण की लड़की है? मालूम होता है कि चमार पासी के घर की है। और मैं कहे देती हूँ कि तेरी शादी भी उन्हीं में होगी। पुटकी में क्या खजाना बाँध रखा है? खोल। दुर्गा ने डरते डरते पुटकी खोलते हुए कहा, राय चाचा के घर के सामने कालका सुंदे पेड़ पर कहकर घूंट निकलते हुए बोली, बहुत सी बेने बहू बेने बहू एक प्रकार का पक्षी होता है। बेने बहू के नाम से दिल ना पसीजता हो, ऐसे भी संगदिल जीव संसार में बहुत हैं। सरजया आग बबूला होकर बैठी। तेरी बेने बहू की ऐसी की तैसी, दुनिया भर का कूड़ा कबाड़ रात दिन गठिया कर फिर रही है। आज मैं तेरे गुड़िया वाले बक्स को बाँस के जंगल में गड्ढे में न डाल दूँ ना तो सरजया की बात समाप्त होने से पहले ही एक घटना हुई। आगे आगे भुवन मुखर्जी के घर की संझली मालकिन, पीछे पीछे उनकी बेटी टुनू और देवर का लड़का सत्तू और उसके पीछे और चार पाँच लड़के बच्चे सामने के दरवाजे से भीतर घुसे। संझली मालकिन किसी तरफ़ न ताक कर मकान के किसी व्यक्ति के साथ बातचीत बिना किए धम धम करती हुई सीधे भीतर के बरामदे में चढ़ गई और उसने अपने लड़के की ओर ताक कर कहा, कहाँ है गुड़िया का बक्स? निकाल ला। देखूँ तो उसमें। इस घर का कोई कुछ कह नहीं पाया था कि टुन्नू और सत्तू ने मिलकर दुर्गा के टीन वाले गुड़िया के बक्स को कमरे से निकालकर बरामदे में रखा और टुन्नू ने बक्स खोलकर कुछ देर खोजने के बाद गुड़ियों की एक माला निकालते हुए कहा, माँ देखो, यह मेरी वाली माला है। उस दिन खेलने गई थी, बस चुरा लाई। सत्तू ने बक्स के किनारे से खोजकर कुछ अमियाँ निकाली, फिर बोला, देखिए ताई जी, हम लोगों के सोनामुखी पेड़ के आम तोड़कर लाई है। ये सारी घटनाएँ इतनी अकस्मात हो गई तथा इनका रंग ढंग इस घर के लोगों को इतना रहस्यमय मालूम पड़ा कि किसी ने चूं तक न की। इतनी देर बाद सरजया जैसे आपे में आई।
और बोली, क्या है चाची जी, क्या है? कहकर वह रसोई घर के बरामदे से व्यग्र होकर उतर आई। देखो ना, अपनी लड़की की करतूत जरा देखो। वे उस दिन हमारे यहाँ खेलने आई थी। बस मौका लगाकर टुनू की गुड़िया के बक्स से गुड़िया की माला चुरा लाई है। लड़की कई दिनों से उसके पीछे परेशान हो रही है। इसके बाद सत्तू ने खबर दी कि गुड़िया की माला तो दुर्गा दीदी के बक्स में है। देखो, जरा अपनी लड़की को देखो। देखने में तो बड़ी सीधी सादी है, पर है पक्की चोर। और देखो ना, अभी आम में जाली पड़ने न पाई कि उन्हें चुरा कर ले आई है और बक्स में रख दिए हैं। एक साथ दो चोरियों का बोझ एकाएक पड़ जाने के कारण दुर्गा दीवार से उठकर पसीने पसीने हो रही थी। सर जया ने पूछा, क्या तू यह माला उनके घर से लाई है? दुर्गा कुछ कह न पाई थी कि संझली बहू बोली, नहीं लाई तो क्या मैं झूठ बोल रही हूँ और इन आमों को नहीं देखती? सोनामुखी पेड़ के तो आम तुम पहचानती हो, क्या यह भी झूठ है? सरजया झेंप कर बोली, नहीं संझली चाची, मैंने यह थोड़ी कहा कि आप झूठ बोल रही थी, मैं तो उससे पूछ रही थी। संझली मालकिन हाथ झमका कर तेज़ी के साथ बोली, चाहे पूछो या ना पूछो, मैं यह कहे देती हूँ, जब उसने इस उम्र में चोरी करने की विद्या सीख ली है तो आगे चलकर यह जैसी होगी वह ज़ाहिर है। चल सत्तू, अमियों को बाँध ले। इस कमबख्त लड़की के मारे कोई बाग के आम देख ले तो। टुनू, तूने माला तो ले ली है ना? सब कुछ देख सुनकर सरजया तैश में आ गई। झगड़े में वह पीछे रहने वाली नहीं थी। बोली, संजली चाची, मैं गुड़िया की माला की बात नहीं जानती, पर इसने अमिया तोड़ी हैं या नीचे गिरी हुई उठा लाई है, यह कोई इन पर लिखा नहीं है। और यह मान भी लिया, ले ही आई है तो बच्ची ही ठहरी। संजली मालकिन दिल मिला गई, बोली, बातें तो बहुत बढ़ बढ़ कर मार रही हो। अगर हमारे आमों में नाम नहीं लिखा है तो बताओ वह तुम्हारे किस बाग से इन्हें लाई है? रुपयों पर भी तो नाम नहीं लिखा था, फिर तुमने उन्हें हाथ पसार कर कैसे लिए? आज साल भर से ऊपर हो गया, अब देती हूँ तब देती हूँ करके टालती रहती हो। मैं उस जून आऊँगी, रुपए लौटा देना। मैं कहे देती हूँ कि अब मुझसे नहीं रुका जाएगा, रुपयों का जुगाड़ कर रखना। संझली मालकिन अपने दल बल के साथ दरवाजे के बाहर चली गई। सरजया को सुनाई पड़ा कि रास्ते में किसी के प्रश्न के उत्तर में वह काफ़ी चिल्ला कर कह रही है, इस घर की लड़की ने टुन्नू के बक्स से गुड़िया की माला चुराकर अपने बक्स में छिपा रखी थी। और देखो ना इन आमों को, पास में ही बाग पड़ता है, चाहे जितना तोड़ लेती है। यही बात मैं कहने गई तो मुझे जली कटी सुना रही है।
इसके बाद संजली बहू ने सरजया की बात करने के ढंग की नकल उतारते हुए कहा, और यह है कोई इन पर लिखा नहीं है, और यह मान भी लिया जाए कि ले ही आई है तो बच्ची ही ठहरी। आवाज़ नीची करके, माँ भी कोई कम चोर थोड़ी है। आखिर लड़की को यह छिच्छा कहाँ से मिली? घर भर चोर है। अपमान और दुख के मारे सरजया की आँखों में आँसू आ गए। उसने लौटकर दुर्गा के रूखे बालों का झोंटा पकड़कर दाल भात सने हाथों से ही उसकी पीठ पर घूंसे और तमाचे जड़ते हुए कहा, न जाने कहाँ की आफत आई है। मर जाए तो पिंड छूटे, मर जाए तो मेरी छाती जुड़ा जाए। निकल, घर से बाहर निकल, दूर हो, अभी निकल जा। दुर्गा मार खाते खाते भय के मारे पीछे के दरवाजे से दौड़ कर चली गई। उसके रूखे झोंटे से टूटे हुए एक दो बाल सरजया के हाथ में रह गए। Apu खाते खाते अवाक होकर सारी घटना देख रहा था। यह उसे नहीं मालूम था कि दीदी गुड़िया की माला चुरा कर लाई अथवा नहीं। इसके पहले उसने गुड़िया की माला कभी नहीं देखी थी, पर यह उसे मालूम था कि अमिया चुराई हुई नहीं थी। कल शाम को दीदी जब उसे साथ लेकर टुनू के बाग में आम बीनने गई थी तो सोनामुखी पेड़ के नीचे कुछ अमियाँ पड़ी हुई थी। दीदी ने उन्हीं को बटोर लिया था। कल से कई बार दीदी कह चुकी थी, ओ अप्पू, अब इन अमियों को बनाना है, ठीक है ना? पर माँ की असुविधाजनक उपस्थिति के कारण यह प्रस्ताव कार्यान्वित नहीं किया जा सका था। दीदी की इतनी चाव की चीज़ अमियों को भी ले गए और तिस पर दीदी इस प्रकार पिटी भी। दीदी के बाल उखाड़ लेने के कारण माँ पर उसे बहुत क्रोध आया। जब उसकी दीदी के माथे पर के रूखे बालों का गुच्छा हवा में उड़ता है, तभी न जाने क्यों उसे दीदी पर बड़ी ममता होती है। ऐसा मालूम होता है जैसे दीदी का कोई नहीं है। वह अकेली न जाने कहाँ से आ गई है, कोई उसके साथ नहीं है। उसके मन में बस यही बात आती है कि वह कैसे दीदी के दुखों को दूर करे और उसके अभावों को पूरा करे। वह उसे जरा भी तकलीफ में नहीं रहने देना चाहता। खाने के बाद Apu माँ के डर के मारे कोठरी में ही बैठने लगा, पर उसका मन रह रह कर बाहर की ओर दौड़ रहा था। जरा दिन ढलने पर वह टुनू, पटली, नेड़ा एक एक करके सबके घर खोज डाले, पर दीदी का कहीं पता नहीं लगा। राजकृष्ण पालित की स्त्री घाट से पानी ला रही थी। उससे उसने पूछा, ताई, तुमने मेरी दीदी को देखा है? उसने आज भात नहीं खाया, कुछ नहीं खाया। माँ ने उसे आज बहुत मारा है, मार खाकर कहीं चली गई है। क्या तुमने उसे देखा है ताई?
वह मकान के बगल में जाते जाते सोचने लगा कि शायद वह बाँस की झाड़ी में हो। उसने वहाँ की अच्छी तरह खोज की। वह पीछे के दरवाजे से घर में आया, पर घर में कोई नहीं था। उसकी माँ शायद घाट पर या दूसरी जगह कहीं गई थी। घर पर संध्या की छाया पड़ने लगी थी। सामने दरवाजे के पास बाँस की जो झाड़ी झुक गई है, उसकी एक लटकी हुई सूखी खपच्ची पर उसकी वह परिचित बड़ी पूंछ वाली पीली चिड़िया आकर बैठती थी। प्रतिदिन वह संध्या से कुछ पहले आकर इस खपच्ची पर बैठती है। यह उसका नित्य का नियम है। और भी तरह तरह की चिड़ियाँ चारों तरफ़ के जंगल में चहचहा रही हैं। नीलमणि राय का गिरा हुआ घर पेड़ पत्तों की घनी छाया से ढक गया है। Apu ने आँगन में खड़े होकर दूर के उस पीपल की चोटी की ओर देखा। पेड़ की चोटी पर अभी तक जरा जरा लाल धूप पड़ रही थी। सबसे ऊपर की फुनगी पर सफ़ेद सी कोई चीज़ हिल डुल रही थी। शायद बगुला हो या किसी की कटी हुई पतंग झूल रही हो। सारे आकाश पर जैसे छाया और अंधकार उतर रहा है। चारों तरफ़ सुनसान है, कहीं कोई नहीं। नीलमणि राय के गिरे हुए घर में अरबी की झाड़ी के बहुत हरे नए पत्ते चमक रहे थे। उसका मन एकाएक रो पड़ा। उसे गए कितनी देर हो गई, अभी तक घर नहीं आई, कुछ खाया पिया नहीं। दीदी आखिर कहाँ गई? भुवन मुखर्जी के घर के लड़के बच्चे आँगन में दौड़ दौड़ कर लुका छिपी खेल रहे थे। रानी उसे देखकर दौड़ कर आई। भाई देखो, Apu आया है। वह हमारी फिर एक बार बत्ती सरका कर फटी हुई दाशराय की पांचाली खोलकर अन्य मनस्क ढंग से पन्ने उलट रहा था। इतने में सरजया एक कटोरी में दूध लेकर आई और बोली, ले, अब पी तो ले। Apu बिना किसी चूं चपड़ के कटोरी उठाकर दूध पीने लगा। दूसरे दिन उसे इतनी आसानी से दूध पीने पर राजी नहीं किया जा सकता था, पर थोड़ा सा पीकर उसने कटोरी मुँह से हटा लिया। इस पर सरजया बोली, यह क्या? सारा दूध पी डालो। इतना सा दूध भी नहीं पियोगे तो जियोगे कैसे? Apu ने बिना कुछ कहे फिर दूध की कटोरी को मुँह से लगा लिया। सरजया ने देखा कि वह कटोरी से मुँह को तो लगाए है, पर घुटक नहीं रहा है। उसकी कटोरी समेत हाथ कांप रहा है। बाद को कुछ देर कटोरी मुँह से लगाए रहकर उसने एकाएक कटोरी मुँह से उतार दी और माँ की तरफ़ ताक कर डर के मारे रो पड़ा। सरजया ने आश्चर्य के साथ कहा, क्या हुआ? क्या जीभ दांत के नीचे आ गई? माँ की बात अभी खत्म नहीं हो पाई थी कि Apu भय डर की बाधा ना मानकर चिल्ला कर रो पड़ा। दीदी के लिए बहुत सोच हो रहा है। सरजया थोड़ी देर चुप रहने के बाद लड़के के पास आकर उसके शरीर पर हाथ फेरते हुए शांत स्वर में बोली, रो मत, इस तरह मत रो। वह पटली या नीड़ा के घर में बैठी होगी, आखिर अंधेरे में कहाँ जाएगी? क्या वह कम दुष्ट लड़की है?
दोपहर के समय जो निकली सो दिन भर शक्ल नहीं दिखाई, न खाना न पीना। उस मोहल्ले के पालित के बाग में बैठी थी। वहाँ बैठकर कच्चा आम और जामरुल खाती रही। अभी बुलावा भेजती हूँ। इस तरह न रो, नहीं तो बुखार आ जाएगा। नहीं बेटा, मत रो। बाद को उसने आंचल से लड़के के आँसू पोंछ दिए और बाकी दूध पिलाने के लिए सामने कर दिया। बोली, राजा बेटा, मुँह तो खोलो। वे आते ही बुला लाएँगे। एकदम पागल है। कहीं का एक पागल आया है और एक घूंट बस हो गया। रात बहुत हो गई थी। उत्तर की कोठरी के तखत पर Apu और दुर्गा लेटी हुई थी। Apu की बगल में माँ के सोने के लिए जगह खाली पड़ी है। अभी माँ रसोई के काम से फारिग नहीं हुई। पिताजी खाना खाकर बगल के कमरे में तंबाकू पी रहे हैं। वही घर आने पर मोहल्ले से दुर्गा को खोज लाए थे। घर आने के बाद से दुर्गा ने किसी से कोई बात नहीं की थी। वह खाना पीना खत्म कर चुपचाप लेटी हुई थी। Apu ने दुर्गा की देह छू कर पूछा, दीदी, माँ ने संध्या समय काहे से मारा था? क्या बाल भी नोच लिए थे? दुर्गा ने कुछ नहीं कहा। उसने फिर से पूछा, दीदी, क्या तुम मुझसे नाराज़ हो? मैंने तो कुछ भी नहीं कहा। दुर्गा ने धीरे से कहा, नहीं किया? फिर सत्तू को कैसे मालूम हुआ कि गुड़िया की माला मेरे पक्ष में है? Apu प्रतिवाद करने की उत्तेजना में बिस्तरे से उठकर बैठकर बोला, नहीं, मैं सच कहता हूँ, तुम्हारा बदन छूकर कहता हूँ, मैंने उसे नहीं दिखाया। मैं यह भी नहीं जानता था कि तुम्हारे बक्स में वह चीज़ है। कल सत्तू शाम के समय आया था और हम लोग उसकी लाल बड़ी गेंद लेकर खेले थे। उसके बाद क्या हुआ कि सत्तू तुम्हारी गुड़ियों के बक्स को खोल कर देख रहा था। मैंने उसे मना किया कि तुम दीदी की गुड़ियों का बक्स मत छुओ, इससे दीदी मुझ पर नाराज़ होगी। मालूम होता है उसने उसी समय देख लिया। बाद को उसने दुर्गा के बदन पर हाथ फेरते हुए कहा, दीदी, बहुत चोट लगी है ना? माँ ने कहाँ मारा? दुर्गा बोली, माँ ने कनपटी पर ऐसा मारा कि खून निकल आया, अब तक छरछरा रहा है। देख, हाथ से टटोल कर देख, यह रहा। अच्छा यहाँ यहाँ तो बहुत कटा है, जरा दिए का तेल लगा दूँ? रहने दे, कल शाम के समय पालित के बाग में जाऊँगी, समझा? कम रख पके हैं, इतने बड़े बड़े हैं, किसी को बताना मत। तू और मैं चुपचाप जाएँगे। मैंने आज दोपहर को दो तोड़कर खाए थे, गुड़ की तरह मीठे हैं।
हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको अभी तक ये कहानी कैसी लगी, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएँ। आपके कमेंट्स और लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है। अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानियाँ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना न भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। जल्दी ही मिलते हैं कहानी के अगले भाग के साथ।